अगर आपके पास टाइम है ना तो थोड़ा सा ये वीडियो ज़रूर से देखना, किस तरह से हमारे जो first CDS of the country है, आप में से ज़्यादातर लोग उनको सिर्फ सीडीएस के तौर पर ही जानते होंगे। मैं आपको बता दूं 78 से वो आर्मी थे, लेफ्टिनेंट से स्टार्ट किया, सेकंड लेफ्टिनेंट से उस समय तो, और captain, major, lieutenant colonel, colonel, brigadier, major general, lieutenant general, फिर जनरल और फिर कंट्री के फर्स्ट एवर सीडीएस बने बिपिन रावत साहब। और इनका जो है विजन जो था देश की आर्मी को जो इकट्ठा करने का, जो देश की आर्मी के लिए जो मॉडर्नाइजेशन का जो काम था, वो इनके समान अभी तक किसी ने नहीं किया था। इनकी भी एक बात ही थी कि काफ़ी सारे काम होते हैं जो अधूरे रह जाते हैं और फिर उनको कोई दूसरा करता है, वैसा ही हो गया, कुछ काम अधूरे रह गए साहब के। बहुत ही इंपॉर्टेंट विजन था। पहले मैं आपको इनके बारे में सब कुछ डिटेल्स दूंगा इस वीडियो में, लेकिन पहले आप लोग इनके बारे में जान लीजिए। अगर बात की जाए इन ये जो है ना बहुत ही ज़्यादा, अगर बात की जाए डेथ से एक दिन पहले, यही होता है एक विजनरी आदमी का काम। 7 दिसंबर को इन्होंने अगर बात की जाए दिल्ली में भाषण दिया था और वहाँ पर कहा था कि जैविक हथियार जो है ना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जैविक हमला जो है ना ये हो सकता है, बायोलॉजिकल अटैक, ये एक नई तरह की वॉर थ्रेट है। साथ में हम लो, सभी लोग सोचते हैं टू फ्रंट वॉर है, ठीक है, एक तरफ हमारे पाकिस्तान है, एक तरफ चाइना है। सीडीएस बिपिन रावत साहब ने कहा था two and half front war है, क्योंकि आधे लोग इंडिया में भी ऐसे हैं जो जश्न मनाते हैं दूसरे देशों की, और ऐसा ही हुआ कल भी ट्विटर पर और बहुत जगह जो है मतलब सीडीएस साहब की जो डेथ है वहाँ पर भी लोग जो है कुछ ना कुछ अजीब गरीब ट्रेंड चला रहे थे। बाकी इनके विजन बहुत सारा था। इन्होंने जो है अगर बात करें सीडीएस की पोस्ट जो है करगिल वॉर के बाद ही बनाई जानी थी, इनके टाइम पे बन गई, फिर इनको सीडीएस भी बनाया गया। उसके बाद इनका मेन रोल था कि आर्मी को जो है थिएटर बनाना, थिएटर कमांड बनाना, ठीक है ना। ये मैंने शायद आपको करंट अफेयर्स में भी बताया था। थिएटर कमांड क्या होती है, जैसे अभी जो है आर्मी का भी नॉर्दर्न कमांड है, एयरफोर्स का भी नॉर्दर्न कमांड है, नेवी का साउथ कमांड है, एयरफोर्स का भी साउथ कमांड है, आर्मी का भी साउथ कमांड है। तीन कमांड साउथ कमांड में जो है अलग अलग तरीके से काम कर रहे हैं। तो ये सब खत्म करके थिएटर रूप से नॉर्दर्न थिएटर, वहाँ पर आपको अगर बात किया आर्मी एयरफोर्स सब एक साथ मिलेगी। सदर्न है वहाँ पर नेवी भी है, तो वहाँ पर नेवी आर्मी एयरफोर्स सब साथ में मिलेगी। इस तरह से जो है मिलकर काम करना होगा। बहुत ही विजनरी आदमी थे। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे उनके बारे में काफ़ी कुछ डिटेल्स, तो इस वीडियो को ज़रूर से देखिएगा, हो सके तो शेयर भी कर लेना, मैं नहीं बोलता हूँ शेयर करने का, हो सके तो ज़रूर से शेयर कर देना। अगर बात करें जनरल बिपिन रावत साहब की, यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे इनके जो अवार्ड्स है, परम विशिष्ट सेवा मेडल, उत्तम युद्ध सेवा मेडल, अति विशिष्ट सेवा मेडल, युद्ध सेवा मेडल और बहुत सारे इनको अवार्ड्स मिल चुके हैं। ये जो है 16 मार्च 1958 को इनकी जन्म हुआ था और 2021 में अब हमारे पास में नहीं है। कल शायद इस समय मॉर्निंग में किसी ने नहीं सोचा था कि कल हम लोग ये वीडियो देखने वाले करंट अफेयर्स की जगह। ये जो है अगर बात के इलेवन गोरखा राइफल्स में कमीशन हुए थे 1978 से थ्रू द एनडीए, ठीक है, एनडीए कैडेट्स थे ये, खड़गवासला से फिर आईएमए में गए और उसके बाद ये आर्मी में उस समय सेकंड लेफ्टिनेंट की पोस्ट हुआ करती थी, वहाँ पर ये जो है कमीशन हुए थे और फिर बने ये कंट्री के फर्स्ट एवर सीडीएस भी, ये भी हम लोग देखने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं, कुछ उनके बारे में अगर बात की जाए, उत्तराखंड के पौड़ी डिस्ट्रिक्ट से थे वो, शायद उत्तराखंड के पौड़ी में उनका जन्म हुआ था 1958 को। एंड वो जो है गढ़वाली फैमिली से थे। इनके फादर जो थे, इनके फादर का नाम था लक्ष्मण सिंह रावत और ये भी थे इंडियन आर्मी में लेफ्टिनेंट जनरल तक पहुँचे थे ये भी। तो इनका जो है एक आर्मी का लंबा जो है इतिहास रहा इनके फैमिली का। आगे बढ़ते हैं, कुछ और बातें करते हैं। मैंने आपको बताया खड़गवासला एनडीए से पास आउट है, फिर इंडियन मिलिट्री एकेडमी देहरादून से भी है। और जब वो आर्मी में ऑफिसर थे, बतौर ऑफिसर, तो वो जो है defence service staff college Wellington से भी अगर बात की ग्रेजुएशन ली उन्होंने। और ये बहुत ही अजीब गरीब बात है, वहाँ से इन्होंने एजुकेशन ली थी और वहीं पर जा रहे थे लेक्चर देने के लिए और वो नहीं जा पाए, बीच में ही रह गए। डिफेंस सर्विस स्टाफ कॉलेज कहाँ पर मिलेगी आपको? वेलिंगटन तमिलनाडु में मिलेगी। और यहाँ से वो जो है सलूर एयरबेस से निकले थे वेलिंगटन के लिए और बीच में ही रह गए, नहीं जा सके। आगे बढ़ते हैं, रावत जो है ये कमीशन हुए थे, ये मैंने आपको बता दिया है। और अगर बात करें उन्होंने आर्मी चीफ के रूप में twenty seven chief of the army staff thirty first December two thousand sixteen को ये आर्मी चीफ बने थे, ठीक है। 2016 लास्ट से बने थे और 2019 लास्ट तक ये आर्मी चीफ रहे थे बतौर आर्मी चीफ। उनके बाद एम एम नरवणे साहब हैं अभी आर्मी चीफ और वो बने थे C D S C D S वो बने थे एक जनवरी 2020 से, ठीक है। और उनका कार्यकाल अभी एक साल का और का था, तीन साल तो एटलीस्ट होगा, तो एक साल तक वो और देश के लिए काफ़ी कुछ सेवा करते। और इन्होंने जो है जनरल दलवीर सिंह सुहाग के रिटायरमेंट के बाद जो है chief of the army staff का पद संभाला था। ऑनरेरी जनरल थे नेपालीज आर्मी के, जो कि हमारे सभी जनरल्स होते ही हैं। नेक्स्ट आगे बढ़े तो फर्स्ट सीडीएस थे, ये उस समय की तस्वीर है जब वो आर्मी चीफ बने थे। ये है हमारे दलवीर सिंह सुहाग साहब। एंड ये है अगर बात की जाए तो CDS बिपिन रावत साहब, उन्होंने पदभार ग्रहण किया था और वो बने थे कंट्री के फर्स्ट एवर सीडीएस, जो कि अब इनका नाम जो है इतिहास के पन्नों में और हमेशा के लिए जो है स्वर्णिम अक्षरों में दर्ज हो चुका है। जो मैंने आपको अवार्ड्स की बात की थी, इनके पास में बहुत सारे अवार्ड्स है। ये जो आर्मी के अवार्ड्स होते हैं, ये पूरा का पूरा उनके जो है ना वो उनकी वर्दी पर जो है लगा हुआ रहता था। आपने अगर कभी गौर से देखा होगा तो ये सभी उनके जो है अवार्ड्स के निशान हैं, आप लोग देख पाएंगे। यहाँ पर युद्ध सेवा medal, thirty years long service medal and बहुत सारे, ठीक है ना। हालांकि उनकी जो सर्विस थी लगभग फोर्टी ईयर्स के आसपास में थी, 1978 से आप लोग काउंट कर लीजिए तो लगभग जो है फोर्टी ईयर्स से फोर्टी थ्री ईयर्स जो है नियरली उनकी सर्विस को हो चुके थे। काफ़ी ज़्यादा उनका जो है एक काफ़ी अच्छा उनका कार्यकाल रहा है और ज़्यादातर अपना जो उन्होंने टाइम बिताया वो नॉर्थ ईस्ट में भी बिताया, हालांकि जम्मू कश्मीर में भी रहे, नॉर्थ ईस्ट में रहे, अरुणाचल प्रदेश में रहे। और जो 1987 का चाइना के साथ हमारा जो है स्टैंड ऑफ हो गया था, जिस तरह से 2017 में डोकलाम हुआ था उसी टाइम जो है 1987 में भी हुआ था। और उस समय जो है अगर बात की जाए तो जनरल बिपिन रावत जो है उस बटालियन को लीड कर रहे थे। वो, वो, वो उनकी जो बटालियन थी वो डिप्लॉयड थी against the Chinese People Liberation Army और वो स्टैंड ऑफ जो है पहली बार हुआ था 62 वॉर के बाद में। हालांकि उस समय कोई गोलीबारी नहीं हुई थी, लेकिन हाँ उस समय भी जो है यही थे। और फिर 2015 में आपको पता होगा म्यांमार सर्जिकल स्ट्राइक, काफ़ी सारे लोग सर्जिकल स्ट्राइक के नाम पे 2016 वाली पीओके वाली ही सुनते हैं, जम्मू कश्मीर वाली, लेकिन 2015 में बहुत बड़ी जो है म्यांमार में सर्जिकल स्ट्राइक की थी क्योंकि उस समय हमारे 18 जवान शहीद हो गए थे। उसके बाद ये एक ऑपरेशन चलाया गया था, वहाँ पर बिपिन रावत साहब जो है कमांडर थे उस पूरी पूरी कोर का, थर्ड कोर थी, और वहाँ पर वो कमांड कर रहे थे इस सर्जिकल स्ट्राइक को। फिर अगर बात की जाए एट दिसंबर, ये तो अब बताने का ही मन नहीं करता है, वो उनकी वाइफ के साथ इलेवन और लोग थे, इलेवन और लोग नहीं कहूँगा मैं उनको, वो भी उनमें से ज़्यादातर आर्मी एयरफोर्स के हमारे जवान ही थे। और एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर में वो सवार थे जो कि कुन्नूर तमिलनाडु में क्रैश कर गया। एम आई सेवनटीन जो है ना ये रशिया मेड हेलीकॉप्टर है, रशिया से खरीदे थे। रशिया ने सर्वप्रथम 1976 के आसपास में इनको इंडक्ट किया था। आज के टाइम 60 से भी ज़्यादा देश जो है अगर बात किए इस हेलीकॉप्टर को यूज करते हैं और काफ़ी सेफ भी माना जाता है। ज़्यादातर बार हमारे जो पीएम हैं या फिर और भी जो वीवीआईपीज़ लोग हैं वो देश में ही कहीं आने जाने के लिए इस हेलीकॉप्टर्स का यूज करते हैं। इस तरह से इन हेलीकॉप्टर्स का क्रैश होना काफ़ी बड़े सवाल वो उठता है। 2021 की भी अगर बात की जाए तो काफ़ी सारे हेलीकॉप्टर क्रैश हो चुके हैं। अगर बात की केन्या में एक इंपॉर्टेंट हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था 2021 जून में, अजरबैजान में हुआ था, बहुत सारे मतलब हुए हैं। एंड देन एंड यही एम आई सेवनटीन हेलीकॉप्टर्स ही है जो कि रशियन मेड है, हालांकि ये सोवियत मेड है उस समय, तो यही मेन कारण है रशिया का कहीं ना कहीं अभी तक जो मुझे पता है, हालांकि मैं नहीं बोल रहा हूँ कि यही कारण है, बट हाँ ज़्यादातर जो हेलीकॉप्टर्स ये जो रशियन इक्विपमेंट्स हैं वो क्रैश होते हैं वो सेवेंटीज़ एट्टीज़ टाइम के हैं। उस समय सोवियत संघ था, अब टूट चुका है, तो ज़्यादातर जो स्पेयर पार्ट्स हैं वो अलग अलग देशों से आते हैं, अब सप्लाई नहीं भी होती है टाइम पे, ये सब था। तो यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे डिफेंस सर्विस स्टाफ कॉलेज, ये आपको याद रखना कहाँ पर है, वेलिंगटन में। Rawat's death and those to his wife eleven other was later confirmed by Indian Air Force. He was sixty three age and बिल्कुल वो जो है सर्विस में थे एकदम से, मतलब जो है अगर बात की जाए सात दिसंबर को जो है उन्होंने बहुत ही इम्पोर्टेंट समिट में भी हिस्सा लिया था, जो इंडिया रशिया समिट था वहाँ पर भी टू प्लस टू मीटिंग में वो थे, ठीक है ना। जब राजनाथ सिंह एस जयशंकर साहब की मीटिंग थी रशियन काउंटर पार्ट्स के साथ, उनके साथ भी ये थे। और ये हेलीकॉप्टर क्रैश की बहुत ही दर्दनाक जो है आप लोग फोटो देख पाएंगे। उसके बाद तुरंत बाद जो है एक बजे हमारी जो है सीसीएस की मीटिंग हुई पीएम मोदी की अध्यक्षता में, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी, ठीक है। और इसकी पूरी पूरी जांच जरूर से केंद्र सरकार करवाने की कोशिश करेगी। ये था आज का वीडियो, जो भी मैंने आपको बताया है, जो भी मेरे मन में था सीडीएस बिपिन रावत सर के बारे में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है पर्सनैलिटी एंड अब वो हमारे बीच में नहीं रहे। यही था आज का वीडियो। आज मैंने करंट अफेयर्स का वीडियो नहीं बनाया है, ठीक है, और कल से करंट अफेयर्स का वीडियो मैं बनाऊंगा डेली। अगर कोई स्टूडेंट है कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो फिर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा दो। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। इस वीडियो को शेयर जरूर से कर देना।